नमस्कार, दैनंदिनी पढ़ो पढ़ाओ में स्वागत है आपका। दूसरे की निंदा करिए और अपना घड़ा भरिए। है ना आश्चर्यजनक बात। हम जाने अनजाने अपने आसपास के व्यक्तियों की निंदा करते रहते हैं, जबकि हमें उनकी वास्तविक परिस्थितियों का तनिक भी ज्ञान नहीं होता। निंदा रस का स्वाद बड़ा ही रुचिकर होता है। हम अपने दोस्त, यार, नाते, रिश्तेदार और जिस संस्थान में काम करते हैं वहाँ अपने सहयोगी, कलीग्स, अपने बॉस, अपने सबॉर्डिनेट सब के बारे में जाने अनजाने चर्चा करते रहते हैं। चर्चा का यही क्रम और इसमें से कुछ अंश निंदा की श्रेणी में आता है। निंदा करने के क्या फ़ायदे होते हैं और इससे क्या नुकसान हो सकता है, आइए जानते हैं आज इस कहानी के माध्यम से। एक बार फिर दूसरे की निंदा करिए और अपना घड़ा भरिए। प्राचीन काल में एक बहुत ही प्रसिद्ध राजा हुआ करते थे, राजा पृथु। राजा पृथु एक दिन सुबह-सुबह अपने घोड़ों के तबेले में जा पहुँचे। घोड़ों के अस्तबल में राजा पृथु मुआयना कर रहे थे, तभी वहाँ पर एक साधु भिक्षा मांगने आ पहुँचा। सुबह-सुबह साधु को भिक्षा मांगते देखकर राजा पृथु को क्रोध आ गया। क्रोध में उन्होंने साधु की निंदा करते हुए बिना विचारे तबेले से घोड़े की लीद उठाई और उसके पात्र में डाल दी। साधु बड़ा शांत स्वभाव का था। साधु भिक्षा लिया और वहां से चला गया। वह लीद लेकर अपनी कुटिया में आया और कुटिया के बाहर एक कोने में डाल दिया। इस घटना के व्यतीत होने के कुछ समय उपरांत राजा पृथु एक बार शिकार करने जंगल में गए। राजा पृथु को शिकार करते हुए अचानक प्यास लगी तो वह पानी की तलाश में जंगल में इधर-उधर भटकने लगे। उन्होंने वहां एक ऋषि की कुटिया देखी। कुटिया देखकर उन्होंने जल की तलाश में कुटिया की ओर चले गए। कुटिया के पास पहुंचकर राजा पृथु ने देखा कि वहां घोड़े की लीद का एक बहुत बड़ा ढेर लगा हुआ है। उन्होंने देखा कि वहां ना तो कोई तबेला है और ना ही कोई दूर-दूर तक कोई घोड़ा दिखाई दे रहा है। वह आश्चर्यचकित हो गए। आश्चर्य से भरे हुए वे कुटिया में प्रवेश किए और साधु महाराज से बोले, महाराज, आप हमें एक बात बताइए, यहाँ ना कोई घोड़ा है ना ही घोड़े का कोई तबेला, तो यह इतनी सारी घोड़े की लीद यहाँ कहाँ से आ गई? साधु ने कहा, राजन, यह लीद मुझे एक राजा ने भिक्षा में दी थी। अब समय आने पर यह लीद उसी को खानी पड़ेगी। साधु की बात सुनकर राजा पृथु को पुरानी पूरी घटना याद आ गई, कैसे उन्होंने एक साधु को उसके भिक्षा पात्र में घोड़े की लीद दिया थी। वे अचानक साधु के पैरों में गिर पड़े और क्षमा मांगने लगे। उन्होंने साधु से प्रश्न किया, महात्मन, मैंने तो उस समय बहुत थोड़ा सा लीद भिक्षा पात्र में डाला था, पर यह तो बहुत बड़ा हो गया, इतना विशाल, इतना ढेर। साधु ने कहा, हम किसी को जो भी देते हैं वह दिन प्रतिदिन प्रफुल्लित पल्लवित होकर बढ़ते चले जाता है और उसी बढ़े हुए मात्रा में देने वाले व्यक्ति के पास लौट कर आता है। तो राजन, यह उसी लीद का परिणाम है जो उस दिन आपने मुझे दिया था। यह सुनकर पृथु की आंखें भर आई। उन्होंने साधु से कहा, महाराज, मुझे क्षमा कर दीजिए, मैं आइंदा ऐसी गलती कभी नहीं करूंगा। साथ ही उन्होंने साधु से अनुरोध किया कि कृपया मुझे ऐसा कोई उपाय बता दीजिए जिससे मैं अपने दुष्ट कर्मों का प्रायश्चित कर सकूं। राजा की ऐसी दुखमयी हालत देखकर साधु को दया आ गई। साधु ने कहा, राजन, एक उपाय है, मैं आपको बताता हूँ। आपको कोई ऐसा कार्य करना होगा जो देखने में तो गलत हो पर वास्तव में गलत ना हो। जब लोग आपको गलत देखेंगे तो आपकी निंदा करेंगे। जितने ज़्यादा लोग आपकी निंदा करेंगे आपका पाप उतना हल्का होता चला जाएगा। आपका अपराध निंदा करने वालों के हिस्से में आ जाएगा। यह सुनकर राजा पृथु कुटिया से बाहर निकले और अपने महल में वापस आ गए। महल में आने के बाद काफ़ी सोच विचार के बाद उन्होंने अगले दिन के लिए एक निर्णय लिया। वे महल से सुबह से निकले, एक बोतल शराब लिया और चौराहे में जाकर बैठ गए। सुबह सुबह राजा को इस हालत में देखकर सब लोग आपस में खुशुर पुशुर करने लगे। आपस में सब बतियाने लगे। वे राजा की निंदा करने लगे। लोग कहने लगे, कहीं कैसा राजा है, कितना निंदनीय कृत्य कर रहा है, क्या शोभनीय है, क्या एक राजा को शोभा देता है इस तरीके से चौक में खड़े होकर शराब का बोतल हाथ में लिए हुए, आदि आदि अनेक बातें होने लगी। निंदा की परवाह किए बिना राजा पूरे दिन शराबियों की तरह अभिनय करते रहे। इस पूरे कृत्य के पश्चात जब राजा पृथु पुनः साधु के पास पहुंचे तो बड़ा आश्चर्यजनक दृश्य उन्होंने देखा। उन्होंने देखा कि उस लीद के ढेर के स्थान पर मात्र एक मुट्ठी लीद बचा रह गया था। राजा आश्चर्यचकित हो गया। राजा ने साधु से कहा, महाराज, यह कैसे हुआ? इतना बड़ा ढेर कहाँ गायब हो गया? साधु ने कहा, राजन, यह आपकी अनुचित निंदा के कारण हुआ है। राजन, जिन जिन लोगों ने आपकी अनुचित निंदा की है, आपका पाप उन सब में बराबर बराबर बंट गया है। जब हम किसी की बेवजह निंदा करते हैं तो हमें उसके पाप का बोझ भी उठाना पड़ता है तथा हमें अपने किए गए कर्मों का फल तो भुगतना ही पड़ता है। अब चाहे हंसकर भुगतें या रोकर, हम जैसा देंगे वैसा ही लौटकर हमारे पास आएगा। सुना आपने निंदा का क्या दुष्परिणाम हो सकता है हमारे अपने साथ। वास्तव में निंदा एक ऐसा मानवीय गुण है जो सभी व्यक्तियों में कुछ न कुछ मात्रा में अवश्य पाया जाता है। यदि हमें ज्ञान हो जाए कि पर निंदा का परिणाम कितना भयानक होता है तो हम इस पाप से आसानी से बच सकते हैं। तो आज से आप भी ठान लें, दूसरे की निंदा न करें और न ही अपना घड़ा भरें।